hello everyone this is Chetan Gupta हमने हमारे जो लास्ट वीडिएयो था उसमें डिसक्स किया था प्रोनाउन ठीक है और प्रोनाउम में पर्सनल प्रोनाउम में डिसक्स किया था पर्सनल प्रोनाउम के जो अलग अलग case होते हैं subjective case, objective case and possessive case यह तीनों case और इसमें जो subject होता उसके अलग-अलग forms वो हमने देखे थे ठीक है आज हम देखने वाले हैं वो है subjective case और objective case के जो प्रणावन है उनका sentence में किस तरीके से use होता है किस तरीके से इनका उप्योग किया जाता है वो हम देखने वाले हैं ठीक है अब उसके पहले आप देखें जो English का जो general structure होता है sentence का वो क्या होता है subject plus verb plus object यह तीन चीज़े होती है main सबसे पहले subject होता है फिर verb होती हो उसके बाद में क्या होता है object होता है तो यहां पर हम देखेंगे कि subjective case में मतलब जो subjective case है आई वी यू ही यह जो हमारे प्रणावन है seven प्रणावन आई वी यू ही शी ए टुट दे तो इनको जब हम यूज करते हैं तो कैसे यूज किया हमने according to the structure सबसे पहले subject तो यह subject I am a student में एक विद्ध्यारती हूं we are students हम विद्ध्यारती है you are intelligent अब उद्ध्यमान है he is a teacher वह एक शिक्षक है she is housewife वह एक ग्रहनी है it is a child यह एक बच्चा है बेबी है they are eating food हुए खाना खा रहे हैं तो यहां पर जो I be you he she ate or they use हुआ है वह कैसे हुआ है subjective case में उप्योग हुआ है अब इसको देखें आप objective case में कैसे होगा subjective starting में हुआ अब objective case में आप देखेंगे यहां पर तो this is not for me अब इस sentence का मदलब देखें आप यह मेरे लिए नहीं है यह मेरे लिए नहीं है अब यहां पर आप देखेंगे कि this जो है यह क्या है as a subject यहां पर use हुआ है कैसे हुआ है मतलब करता की तरह और subject की तरह इसका उपयोग हुआ है और यह जो me है यह क्या है यह है इसमें object इसमें जो कहने वाला वेक्ति है वो क्या कह रहा है कि यह हाँ चीज जो भी चीज है यह मेरे लिए नहीं है चीज है तो इस बतलब यह चीज हुए वो क्या है वो subject है और मेरे लिए नहीं ह मैं क्या हूं इस sentence में में क्या हुआ हो मैं object हूं मतलब वह्या मु जूह मिल रही है मैं just हम च्आ के माईक साओ है तो यह जो me है वह कैसे वह हुआ है object की तरह use वा है इसलिए यह subject और यह मी किसका form है, I का form है, ठीक है, तो I का जो objective कैसे वो क्या है, मी है, ऐसे ही, he ordered ice creams for all of us, उसने हम सभी के लिए ice cream मंगवाई, order की, ठीक है, तो यहाँ पर he जो यह क्या है, subject है, ठीक है, और for us, हम सभी के लिए, यह क्या है, object, ठीक है, मतला ice cream जो मंगवाई गई है, वो किसके लिए, हमारे लिए है, ऐसे ही third sentence आप देखेंगे, I brought water for you, मैं आपके लिए पानी लाया, ठीक है, तो I क्या है, I, यहाँ पर subject है, और you क्या है, you, object है, I went to meet him, मैं उससे मिलने गया, अब I क्या है, as a subject यहाँ पर use हुआ है, और जो him, मतला उससे, यह क्या है, object, मैं किसे मिलने गया, उससे मिलने गया, तो मैं क्या हुँ, मैं subject हुआ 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 ऐसे ही principle called her to the office, principle ने उसे उस लड़की को कहा बुलाया, office में बुलाया, कारेले में बुलाया, ठीक है, तो यह जो principle है, वो क्या है, principle is subject here, और her जो है, वो object है, उसे बुलाया, ठीक है, और her कहा से आया, she से आया, हम यहाँ पर she का use नहीं कर से, principle called she to the office, यह नहीं होगा, यह गल subject की तरह अगर use करना है इसे, तो आपको objective case का ही use करना होगा, तब ही आप क्या करेंगे, आपका जो sentence होगा, वो sentence का, वो sentence ही होगा, ऐसे ही, 6th sentence आप देखेंगा, I am not dying for it, मैं इसके लिए मर नहीं रहा हूँ, या नहीं मर रहा हूँ, मतलब कि, मुझे इसकी भूक नहीं है, तो I क्या है, I is used here as subject, और it जो है, वो चीज है, जिसके लिए का जा रहा है, कि वो विक्ती मतलब इतना interested नहीं है, उसके लिए, वो उसको पाने के लिए मर नहीं रहा है, ऐसे, तो यह जो it क्या है, वो object है, I told them to meet me, ठीक है, I told them to meet me, मैंने उनसे कहा कि मुझे आकर मिले, तो I क्या है, यहाँ पर subject है, और जो me use हुआ है, वो क्या है, वो object है, और यहाँ पर जो them है, वो क्या है, I told them, मैंने उनसे कहा, to meet me, कि मुझे से आकर मिले, अब यहाँ पर जो them है, वो क्या है, वो object है, ठीक है, मैंने उनसे कहा कि मुझे से आकर मिलो, मैंने उनसे कहा, तो मैं क है वो क्या है वो अब्जेक्ट है ठीक है और to meet me मुझ्या कर मिले यहां पर एक और object है there are two objects in this sentence okay यह एक objective case me तो इस तरीके से जो आपके pronoun होते हैं उनका subjective case और objective case में उप्योग होता है objective case कभी भी starting में अगा sentence के आप रखेंगे इनको तो वो as it is नहीं रखे जाएंगे ठीक है अगर आपको मी को यहां लेकर आना है तो आपको उसे आई बनाना होगा असको अगर आप लेकर आएंगे इधर तेंक यू